नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज देखने वाले हैं history का तो एमसीक्यू का हो जाता है, ठीक है, BA 2nd semester वालों के लिए ये लेक्चर नंबर सेकंड, ठीक है। इसमें क्या देखने वाले हैं, एमसीक्यू क्वेश्चन देखने वाले हैं, सारे के सारे इसमें कवर हो जाएंगे, ठीक है। आ, जो पार्ट नंबर हो जाएगा अपना सेकंड हो जाएगा, ये वाला कौन सा हो जाएगा भाई, पार्ट नंबर हो जाएगा सेकंड। इसको फटाफट देख लेते हैं। तो बात करते हैं यूनिट नंबर कौन सी हो जाएगी। यूनिट नंबर जो अपना था फोर तक, ठीक है, रुकिएगा थोड़ा सा, यूनिट नंबर जो फोर तक था वो हमने लिया देख। अब हम क्या देखेंगे, यूनिट नंबर यहां पर देखने वाले हैं फाइव के लिए। किसको, यूनिट नंबर फाइव से यहां पर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। यूनिट नंबर कब से भाई, यूनिट नंबर फाइव से आगे देखेंगे। पार्ट जो हमारा फोर था, जो पार्ट हमारा वन था, सॉरी पार्ट जो वन था उसमें हमने फर्स्ट यूनिट से लेकर फोर यूनिट तक क्या कर लिए है भाई, कवर कर लिए है, है ना। फोर यूनिट तक आप कहां देखिएगा, पार्ट नंबर वन में देखिएगा, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। किसका, history 2nd semester की प्लेलिस्ट में आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। और सेकंड भी आपको आप देखने को यहां पर मिलने वाला है। तो बात करते हैं यहां पर यूनिट नंबर सेकंड की। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो आपका हो जाता है वो हो जाता है औरंगजेब गद्दी पर कब बैठा। भाई आपको बताना है औरंगजेब जो था वो गद्दी पर कब बैठा, ठीक है। तो आपको पता है ये कौन सा था, जो हो जाता है मुगल साम्राज्य, है ना। मुगल साम्राज्य का हो जाता है औरंगजेब। तो मुगल साम्राज्य के बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए। ट्रिक हमारी हो जाती है वो जाती है भाज सब। कौन जाती है भाई, भाज सब हो जाती है, भाज सब। बी से सबसे पहले जो गुलाम वंश का, सॉरी मुगल साम्राज्य का प्रथम शासक था तो वह हो जाता है बाबर, ठीक है। उसके बाद उसका बेटा कौन आता है भाई, हुमायूं आता है, ठीक है। उसके बाद कौन आता है, अकबर आता है, ठीक है। उसके बाद आता है कहां पर, जहांगीर आता है। उसके बाद कौन आता है, शाहजहां आता है, ठीक है। उसके बाद कौन आता है, शाहजहां का बेटा आता है औरंगजेब, ठीक है। और इसी के बारे में यहां पर हम देखने वाले हैं। और बी की बात करते हैं, बी से आता है बहादुर शाह जफर। कौन, बहादुर शाह जफर, ठीक है। तो बात करते हैं ये हम किस में पहुंच गए हैं, ये पहुंच गए हैं मुगल साम्राज्य में। और मुगल साम्राज्य के कहां पर पढ़ेंगे, औरंगजेब को देखने वाले हैं, जो लास्ट से सेकंड नंबर पे हमारे हो जाते हैं दिल्ली का सुल्तान, ठीक है। तो बात करते हैं औरंगजेब। औरंगजेब जो था वो गद्दी पर कब बैठा था आपको बताना है, सोलह सौ अट्ठावन में, सोलह सौ सत्तर में, सोलह सौ अस्सी में, सोलह सौ पिचासी में। राइट आंसर क्या होगा, औरंगजेब गद्दी पर कब बैठा? तो इसका जो राइट आंसर होगा वह हो जाएगा सोलह सौ अट्ठावन में, है ना। ये कब बैठा था भाई, सोलह सौ अट्ठावन में बैठा था औरंगजेब। याद कैसे करेंगे, याद आपको इस प्रकार से देखने को मिलेगा, आ और आ को इस प्रकार से मैच कर देना, लास्ट में आठ देख लेना कहां दे रखा है, यहीं पर है अट्ठावन में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, औरंगज़ेब ने जजिया कर पुनः कब शुरू किया? तो आपको पता है अकबर ने जजिया कर को क्या कर दिया था भाई? अकबर ने जजिया कर को कर दिया था समाप्त। कब किया था अकबर ने जजिया कर जजिया कर को समाप्त? तो वह किया था पंद्रह में। कब किया था भाई? पंद्रह जो था उसमें अकबर ने पंद्रह में अकबर ने किसको? जजिया कर को भाई समाप्त कर दिया था। अब यहाँ पर क्वेश्चन आ रहा है कि औरंगज़ेब ने जजिया कर पुनः दोबारा कब शुरू किया? अब क्वेश्चन इस प्रकार से ही बन सकता है कि जजिया कर को पुनः किसने स्टार्ट किया था? तो वह किया था औरंगज़ेब ने। किसने? औरंगज़ेब ने। क्वेश्चन इस प्रकार से ही बन सकता है आपके एग्ज़ाम में। तो दे रखा है औरंगज़ेब ने जजिया कर पुनः कब शुरू किया, इसकी डेट आपको बतानी है। पहला दे रखा है उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ उनासी, उन्नीस सौ अपना हो जाता है अस्सी, या फिर सॉरी उन्नीस सौ कह रहा हूं सोलह सौ है, सॉरी ठीक है, सोलह सौ सोलह सौ उनहत्तर, सोलह सौ उनासी, सोलह सौ अस्सी, सोलह सौ बयासी। राइट आंसर अपना क्या होगा? औरंगज़ेब ने जजिया कर पुनः कब शुरू किया? इन्होंने तो पंद्रह सौ बासठ में क्या कर दिया? खत्म कर दिया। किसने? अकबर ने। उसके बाद औरंगज़ेब ने पुनः स्टार्ट कर दिया, तो ये स्टार्ट किया था सोलह सौ उनहत्तर में। कब किया था भाई? सोलह सौ उनहत्तर में किया था। राइट आंसर हो जाएगा का। राइट आंसर क्या होगा भाई? का हो जाएगा। याद कर सकते हो, जजिया कर नहीं लगाना चाहिए था। क्या करो? जजिया कर नहीं लगाना चाहिए था। नहीं से नौ, बिल्कुल याद रहेगा ना। नौ को उल्टा कर देना, नौ को उल्टा कर देना हो जाएगा छह। आप बस नौ याद करना है, जजिया कर को नहीं लगाना चाहिए था ना, इस प्रकार से हो जाएगा नौ, और नौ को उल्टा करेंगे तो कैसा हो जाएगा भाई? छह। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? आपको पता है पंद्रह सौ में कौन आया था? अकबर। उसके बाद सोलह सौ में कौन कौन रह गया था भाई? औरंगज़ेब। तो सोलह सौ उनहत्तर आराम से आपको याद रहने वाला है, ठीक है। जजिया कर किस पर लगाया जाता था? ये हिंदू पर लगाया जाने वाला कर था, ठीक है। और यहाँ पर क्वेश्चन और बन सकता है कि जो जजिया कर था वो किस पर, ब्राह्मणों पर किसने लगाया था, है ना। जजिया कर ब्राह्मणों पर किसने लगाया था? तो वह लगाया था फिरोज शाह तुगलक ने, ठीक है। ये भी आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है, मुगल काल के किस बादशाह को ज़िंदा पीर कहा गया है? तो ज़िंदा पीर किसे कहा गया है ये आपको बताना है। अकबर को, जहांगीर को, शाहजहां को, औरंगज़ेब को। ज़िंदा पीर किसे कहा गया है ये आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा औरंगज़ेब। औरंगज़ेब। यहां रखा है ज़िंदा पीर, पीर को कर देना पीला, पीर को क्या करना है भाई? पीर को कर दो पीला, और पीला क्या होता है? रंग होता है। तो आराम से याद रहेगा औरंगजेब, है ना, आराम से याद रहेगा कि जिंदा पीर मतलब पीला, और पीला कौन हो गया भाई? रंग हो गया, ठीक है। तो औरंगजेब आराम से आपको याद रहने वाला है और एग्जाम में क्वेश्चन नहीं बचेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, औरंगजेब कौन सा बाग यंत्र बजाने में प्रवीण था? तो औरंगजेब कौन सा बाग यंत्र बजाता था ये आपको बताना है। सितार, तबला, पकवान या फिर हो जाता है बीड़ा। राइट आंसर क्या रहने वाला है? तो बात करते हैं औरंगजेब कौन सा बाग यंत्र बजाने में प्रवीण था। तो औरंगजेब जो था वो था भाई किसमें? बीड़ा बजाने में प्रवीण था। किसमें? बीड़ा बजाने में भाई भाई कैसा था? प्रवीण था। राइट आंसर जो हो जाएगा वो अपना हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा भाई? ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है औरंगजेब की मृत्यु कब हुई? औरंगजेब की मृत्यु कब हुई थी ये आपको बताना है। पहला दे रखा है 1706, 1705, 1708, 1707। राइट आंसर क्या होगा भाई? औरंगजेब की मृत्यु कब हुई? तो औरंगजेब की जो मृत्यु हुई थी वह समझ लेना सात रंग हो गए खत्म। सातों रंगों को यूज कर लिया और सात रंग क्या हो गए भाई? खत्म हो गए। तो 1707 में रंग कितने होते हैं? सात ही तो होते हैं। रंग कितने होते हैं भाई? सात होते हैं। तो सातों रंगों को यूज कर लिया भाई, औरंगजेब हो गए खत्म। तो राइट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर घ हो जाएगा, है ना। क्वेश्चन नहीं बचना चाहिए एग्जाम में आए तो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है औरंगजेब ने शिवाजी का दमन, औरंगजेब ने शिवाजी का दमन करने के लिए सर्वप्रथम भेजा था, किसको भेजा था ये आपको बताना है। तो पहला दे रखा है दिलेर खां को, फिर शाइस्ता खां को, या फिर मुअज्जम को, या अकबर को। राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है? हाँ, तो इसका तो आंसर हो जाएगा भाई कौन सा रहने वाला है? औरंगजेब ने शिवाजी का दमन करने के लिए सर्वप्रथम किसे भेजा था? तो उसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा कौन? शाइस्ता खां के लिए। किसके लिए? शाइस्ता खां को इसने भेजा था, मगर जो हमारे शिवाजी हो जाते हैं उन्होंने मारकर इसे भगा दिया था, ठीक है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर खा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। दे रखा है औरंगजेब का जन्म हुआ था। औरंगजेब का जन्म कहाँ हुआ था ये आपको यहां पर बताना है, ठीक है। औरंगजेब का जन्म कहाँ हुआ था ये आपको यहां पर बताना है। इसका जो राइट आंसर होगा कौन सा रहने वाला है? पहला दे रखा है सांगोद में, या फिर दे रखा है गोहद में, या दोहद में, या फिर हो जाता है भीनमाल में। राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है भाई? राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है?
औरंगजेब का जन्म हुआ था। औरंगजेब का जो जन्म हुआ था वह हुआ था कहां पर? दोहद में। कहां पर हुआ भाई? दोहद में हुआ था। औरंगजेब किसका पुत्र था? तो वह हो जाता है शाहजहां का। किसका? शाहजहां का पुत्र हो जाता है कौन? औरंगजेब। ठीक है, शाहजहां के चार पुत्र थे, चारों में क्या हुआ था? भीषण युद्ध हुआ था और जीता कौन था? औरंगजेब। इसी प्रकार से कह सकते हैं दिल्ली का शासक कौन बना? शाहजहां का बेटा बना था, वह था औरंगजेब। और इसका जन्म जो हुआ था वो हुआ था दोहद में। ठीक है, तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर गा रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं next question number sorry unit number six की बात करते हैं। यूनिट नंबर सिक्स यहां से क्या हो रही है अपनी स्टार्ट होती हुई दिख रही है। ठीक है, तो बात करते हैं first question unit number six का हो जाता है, इसका फटाफट आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन दे रखा है आलमगीर द्वितीय, जो आलमगीर द्वितीय था ने किस वर्ष शासन सत्ता संभाली थी? आलमगीर द्वितीय ने किस वर्ष शासन सत्ता संभाली थी, वह कब संभाली थी आपको बताना है। पहला दे रखा है सत्रह सौ पचास, सत्रह सौ चौवन, सत्रह सौ छप्पन, सत्रह सौ साठ। राइट आंसर अपना क्या होगा फटाफट कमेंट करिएगा। आलमगीर द्वितीय कौन है भाई? आलमगीर द्वितीय हो जाता है। ये कह रहा है आलमगीर द्वितीय ने किस वर्ष शासन सत्ता संभाली थी, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा सत्रह सौ चौवन। कौन सा रहने वाला है भाई? सत्रह सौ चौवन रहने वाला है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर खा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है चौथ और सरदेशमुखी कौन से है भाई? एक है चौथ और एक हो जाता है सरदेशमुखी नामक कर किसने लगाए थे? चौथ और सरदेशमुखी नामक जो कर थे वह किसने लगाए थे, ये आपको बताना है। नाम आप ध्यान से देखिएगा, मुगल ने, तुर्क ने, मराठा ने या फिर अफगान ने। तो बिल्कुल इजी दे रखा है, आराम से निकाल सकते हो। चौथ और सरदेशमुखी, आप समझ रहे हो यहां पर कि कोई भी कह सकते हैं फारसी वाला शब्द यहां पर नहीं दे रखा है, ना तो मुगल होंगे, ना ही तुर्क होंगे, ना ही अफगान होंगे। तो ये कर जो लगाए थे वो किसने लगाए थे? मराठा ने लगाए थे। किसने? शिवाजी ने। तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर गा हो जाएगा कि चौथ और सरदेशमुखी जो कर थे वह किसने लगाए थे। ये फारसी भाषा के शब्द नहीं है, इसलिए कौन लगाएगा भाई? ये लगाएंगे शिवाजी, मतलब मराठा लोगों ने। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है शिवाजी की राजधानी थी। शिवाजी की राजधानी कौन सी थी ये आपको बताना है। रायगढ़, सिंहगढ़, पूना, इनमें से कोई नहीं। आंसर बताना है कौन सी रहने वाली है। शिवाजी की राजधानी थी क्या हो जाती है? शिवाजी का जो जन्म हुआ था वो हुआ था पूना में। कहां पर? पूना में हुआ था, सिवनौर में। ठीक है, पूना के सिवनौर में हुआ था। कहां पर? पूना के सिवनौर में हुआ था। और पूना कहां पड़ता है? पूना पड़ता है महाराष्ट्र में। कहां पर? पूना पड़ता है महाराष्ट्र में। और शिवाजी का जो जन्म हुआ था वो कब हुआ था? वह हुआ था सत्रह सौ।
शिवाजी का जो जन्म हुआ था वह हुआ था, सोलह खत्म हो गया, हाँ 1727 में। कब हुआ था भाई? 1727 में इसका, इसका क्या हुआ था भाई? जन्म हुआ था, है ना। 1727 में क्या हुआ था? इनका जन्म हुआ था, सही है ना। 1727 को ध्यान से देखना है, 1727 में हुआ था ना, रुकिएगा थोड़ा सा। अभी इनका जन्म जो हुआ था वो 1600 होगा, ठीक है। यहां पर क्या होगा? 1600, ठीक है। 1627 में क्या हुआ था? शिवाजी का हुआ था जन्म। कहां हुआ था? पूना। पूना के सिवनौर में हुआ था। कहां पर पड़ता है ये? महाराष्ट्र में पड़ता है, ठीक है। अब क्वेश्चन यहां पर बन रहा है कि शिवाजी की राजधानी थी, शिवाजी की राजधानी कहां पर थी? जिन्होंने इन्होंने जिन्होंने शिवाजी ने, जहां पर शिवाजी का क्या हुआ था? राज्याभिषेक हुआ था। क्या हुआ था? राज्याभिषेक हुआ था। अब क्वेश्चन बताना है शिवाजी का राज्याभिषेक कहां हुआ था? वहीं पर क्या थी इनकी राजधानी थी, ठीक है। तो शिवाजी का जो राज्याभिषेक हुआ था वो हुआ था रायगढ़ के किले में। कहां पर भाई? रायगढ़ के किले में हुआ था शिवाजी का राज्याभिषेक। किसने किया था? तो वह किया था गंगा भट्ट ने। किसने किया था भाई? गंगा भट्ट ने किया था। किसका? शिवाजी का राज्याभिषेक, ठीक है। कहां पर? रायगढ़ में। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर का हो जाएगा। शिवाजी की राजधानी कहां पर थी? शिवाजी की राजधानी हो जाती वो जाती है रायगढ़, ठीक है। तो यहां पर राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर का। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखना है। शिवाजी की आय का प्रमुख स्रोत था। शिवाजी के जो आय थी उसका प्रमुख स्रोत क्या था आपको बताना है। पहला दे रखा है आयात निर्यात करना, चौथ तथा सरदेशमुखी कर लगाना, या दे रखा है अपनी चुंगी या भूमि कर। राइट आंसर क्या होगा? तो बात करते हैं शिवाजी की आय का जो मुख्य स्रोत था, तो आपको बता रखा है शिवाजी ने दो कर लगाए थे, एक हो जाता है चौथ और दूसरा हो जाता है सरदेशमुखी। तो इस प्रकार से राइट आंसर रहने वाला है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ख। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है शिवाजी ने नीलोजी नामक, नीलोजी नायक, सॉरी, शिवाजी ने नीलोजी नायक से पुरंदर का दुर्ग छीना था। अब ये कब छीना था ये आपसे, ये आपको बताना है, ठीक है। ये आपको बताना है, ये आपको यहां पर बताना है कि राइट आंसर क्या होगा। और हां, यहां से क्वेश्चन और बनता है कि पुरंदर जब बात यहां पर आ गई है तो पुरंदर की संधि कब हुई थी, है ना। पुरंदर की संधि कब हुई थी ये आपको यहां पर बताना है। पुरंदर की जो संधि हुई थी वो हुई थी 1776 में। कब हुई थी भाई? 1776 में हुई थी पुरंदर की संधि। किसके बीच भाई? ये हो जाते हैं शिवाजी के बीच, ठीक है। शिवाजी थे और कौन थे इसके बारे में याद नहीं, कमेंट में आपको लिखना है, ठीक है। तो बात करते हैं शिवाजी ने नीलोजी नामक नीलोजी नायक से पुरंदर का दुर्ग छीना था। कब छीना था आपको बताना है, 1648 में, 1658 में, 1665 में, 1674 में। राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है? राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है? फटाफट कमेंट कीजिएगा। तो बात करते हैं शिवाजी ने नीलोजी नायक, नीलोजी नायक से पुरंदर का दुर्ग छीना था, वो छीना था सोलह सौ सोलह सौ अड़तालीस में। कब छीना था भाई? 1648 में छीना था। और पुरंदर की जो संधि की थी वो हुई थी 1776 में, ठीक है। ये भी आपको याद होना चाहिए, क्वेश्चन बन सकता है, डेट आपसे पूछ सकता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। मराठों ने गुरिल्ला रण रण पद्धति सीखी। जो मराठा थे उन्होंने जो गुरिल्ला रण पद्धति थी, ठीक है, वो कहां से सीखी थी ये आपको यहां पर बताना है। तो पहला दे रखा है शिवाजी से, दूसरी दे रखी है अहमदनगर के मंत्री मलिक अंबर से, तीसरा दे रखा है तुम्हारा समर्थ रामदास से, या फिर अपना हो जाता है दादाजी कोंडदेव से। राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है? मराठों ने गुरिल्ला रण पद्धति सीखी थी, किससे सीखी थी? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा अहमदनगर के मंत्री मलिक अंबर से। किससे? अहमदनगर के मंत्री मलिक अंबर से। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखना है, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? दे रखा है पुरंदर की संधि हुई थी। अब पुरंदर की संधि किस किस के बीच हुई थी ये आपको बताना है। पुरंदर की संधि कब हुई थी? 1776 में। ये तो आपको मैंने बता ही दिया था, है ना, ये तो मैंने आपको बता ही दिया था। अब बताना है आपको पुरंदर की संधि किस किस के बीच हुई थी। कमेंट कीजिएगा फटाफट, राइट आंसर अपना क्या होगा। पुरंदर की संधि किस किस के बीच हुई थी? तो पुरंदर की जो संधि हुई थी 1776 में हुई थी। किस किस के बीच? पहला रखा है शिवाजी और राणा कर्ण कर्ण सिंह के मध्य हुई थी, या फिर शिवाजी का शिवाजी व नाना फडणवीस के मध्य हुई थी, या फिर राजा जयसिंह और शिवाजी के मध्य हुई थी, या फिर शिवाजी व औरंगजेब के बीच हुई थी। तो राइट आंसर अपना क्या होगा? पुरंदर की जो संधि हुई थी वो किस किस के बीच हुई थी? तो ये हुई थी राजा जयसिंह और शिवाजी के बीच हुई थी। किसके? राजा जयसिंह और शिवाजी के बीच हुई थी 1776 में। कब हुई थी भाई? 1776 में हुई थी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। शिवाजी के साम्राज्य में किलों की संख्या थी। शिवाजी का जो साम्राज्य था उस समय किलों की संख्या कितनी थी उसके साम्राज्य में आपको बताना है। पहला दे रखा है लगभग 230, लगभग 255, लगभग 280, लगभग 270। राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है? राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है?
तो यहां देखा है शिवाजी ने साम्राज्य, शिवाजी के साम्राज्य में किलों की जो संख्या हो जाती है वह हो जाती है अपनी लगभग 280। कितनी? लगभग 280 हो जाती है। राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा 280। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, शिवाजी का राज्याभिषेक करने वाला पुरोहित था। तो ये देखिएगा रिपीट क्वेश्चन हो चुका है जो मैंने आपको बताया था। शिवाजी का राज्याभिषेक करने वाला पुरोहित कौन था ये आपको बताना है। पहला दे रखा है तुकाराम, फिर गंगा भट्ट या मांगी राम या रामदास। तो यहां पर राइट आंसर बताना है क्या रहने वाला है। शिवाजी का राज्याभिषेक करने वाला पुरोहित था। शिवाजी का राज्याभिषेक कहां हुआ था? तो ये हुआ था रायगढ़ में। कहां पर? रायगढ़ में हुआ था। ये भी कहां पड़ता है? महाराष्ट्र में पड़ता है। कहां हुआ था भाई? रायगढ़ में हुआ था। कब हुआ था? तो ये हुआ था सोलह सौ, सोलह सौ छिहत्तर में। कब हुआ था भाई? 1676 में हुआ था। किसका? शिवाजी का राज्याभिषेक। कहां हुआ था? रायगढ़ में। किसके द्वारा हुआ था? तो वह हुआ था गंगा भट्ट के द्वारा भाई। किसके द्वारा हुआ था? गंगा भट्ट के द्वारा हुआ था। और शिवाजी की अगर मृत्यु पूछ ले कि शिवाजी की मृत्यु कब हुई थी, तो ये हुई थी सत्रह सौ, सोलह सौ, सत्रह सौ अस्सी में। कब हुई थी भाई? 1780 में इनकी क्या हुई थी भाई? मृत्यु हुई थी, है ना। 1780, 1680, मगर 1700 फिर वो क्यों हो जाएगा भाई? 1776। हम्म, रुकिएगा। जो पुरंदर की संधि हुई थी, ठीक है, जो पुरंदर की संधि हुई थी वह हुई थी 1676 में। कब हुई थी भाई? 1676 में हुई थी, ये ध्यान रखना। कब हुई थी भाई? 1676 में हुई थी, क्योंकि इतनी बार थोड़ी जी लेंगे ना। कब हुई थी? 1676 में हुई थी। 1627 में इनका जन्म हुआ था। देखो सारे के सारे यहाँ पर डेट लिख देते हैं एक ही बार में, ठीक है। इनका जो जन्म हुआ था वो कब हुआ था? इनका जो जन्म हुआ था वो हुआ था 1627 में। कब हुआ था? 1627 में हुआ था। अगर राज्याभिषेक की बात करें, राज्य अभिषेक की बात करता है, ठीक है, अगर राज्याभिषेक की बात करता है तो ये हुई थी 1676 में, है ना, 1676 में हुआ था। सच 1676 में क्या हुआ था? इनका राज्याभिषेक हुआ था, ठीक है। और जो पुरंदर की संधि हुई थी, जो पुरंदर की संधि हुई थी, ठीक है, ये भी कब हुई थी? ये भी 1676 में ही होगी, ठीक है, ये भी क्या हुई थी? 1676 में ही होगी। और यही बात करते हैं 1676 में इनकी अगर मृत्यु पूछ ले कि इनकी मृत्यु कब हुई थी, तो बात करते हैं कि शिवाजी की जो मृत्यु हुई थी, वो हुई थी 1680 में। कब हुई थी? 1680 में इनकी मृत्यु हुई थी। तो यहाँ से क्वेश्चन अगर पूछेगा सन में तो यही पूछेगा, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं पूछेगा। इसका जन्म कब हुआ था? शिवाजी का 1627 में, राज्याभिषेक हुआ 1676 में, पुरंदर की संधि हुई 1676 में, मृत्यु हुई 1680 में, ठीक है? सारे की सारे आपको क्या होना चाहिए? फैक्ट याद होना चाहिए। तो यहाँ रखा है शिवाजी का राज्याभिषेक कराने वाला पुरोहित था। कहाँ हुआ था राज्याभिषेक? रायगढ़ में हुआ था। कहाँ हुआ था? रायगढ़ में हुआ था। रायगढ़ कहाँ पड़ता है? महाराष्ट्र में। और किसके द्वारा हुआ था? कौन पुरोहित था? तो वह हो जाता है गंगा भट्ट। कौन हो जाता है भाई? गंगा भट्ट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है शिवाजी ने पूना में, कहां पर? पूना, जो कहां पड़ता है? महाराष्ट्र, ठीक है, महाराष्ट्र। और पूना में ही क्या हुआ था? इनका जन्म हुआ था। कहां हुआ था? जन्म हुआ था 1627 में। पूना के मुगल सेनापति कौन था? पूना के मुगल सेनापति को पराजित किया था। वह कौन था ये आपको यहां पर बताना है। शिवाजी ने पूना में मुगल सेनापति को पराजित किया था, वह कौन था? तो पहला दे रखा है अपना शाइस्ता, शाइस्ता खां, दूसरा दे रखा है अफजल खां, तीसरा अकबर द्वितीय या औरंगजेब। राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है? राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है? पूना में मुगल सेनापति को पराजित किया था, उसका जो नाम हो जाता है वो जाता है शाइस्ता खां। कौन था भाई? शाइस्ता खां था, जिसे किसने भेजा था? औरंगजेब ने भेजा था, ठीक है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर का। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो रखा है उस क्वेश्चन को ध्यान से देखना है, थोड़ा छोटा करते हैं, बताइएगा भाई राइट आंसर इसका क्या होगा? शिवाजी सर्वाधिक प्रभावित हुए। शिवाजी जो थे वो सर्वाधिक प्रभावित किससे हुए थे ये आपको बताना है। पहला माता जीजाबाई से, दूसरा हो जाता है पिता शाहजी भोसले से, चौथा तीसरा हो जाता है आध्यात्मिक गुरु रामदास से, या फिर दादा जिसके दादा थे कोंडदेव से। तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है बताइएगा। शिवाजी सर्वाधिक प्रभावित हुए से किससे? तो वह हो जाते हैं माता जीजाबाई से। किससे? माता जीजाबाई से। सारे के सारे आपको यहां पर फैक्ट याद रखना है। माता कौन थी इनकी? माता थी जीजाबाई, जिनसे क्या हुए थे? बहुत ही ज्यादा प्रभावित हुए थे। और इनके पिता का नाम था शाहजी भोसले। कौन था? इनके पिता का नाम था शाहजी भोसले। अगर क्वेश्चन पूछ ले कि शिवाजी के गुरु का नाम क्या था, कौन? शिवाजी के गुरु का नाम क्या था? तो आध्यात्मिक इनके कौन हो जाते हैं? वो हो जाते हैं गुरु रामदास। कौन थे? गुरु रामदास थे। अगर शिवाजी के दादा का नाम पूछ ले कि शिवाजी के दादा का नाम क्या था, तो वह हो जाता है कोंडदेव। कौन था भाई? दादा का नाम जो हो जाता है वह हो जाता है कोंडदेव। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, मुगल काल में सूचना वाहक था। जो मुगल काल है उसमें सूचना वाहक कौन था, ये आपको बताना है। बाक ए नबी, नबीस, दूसरा दे रखा है शबाना निगार, तीसरा दे रखा है खुफिया नबीस, फिर दे रखा है अपना ये सभी। राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है? तो बात करते हैं मुगल काल में जो सूचना वाहक थे वो कौन हो जाते हैं? बाक ए नबीस भी हो जाता है, सवानहा निगार भी हो जाता है, खुफिया नबीस भी हो जाता है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ये सभी, ठीक है। ये सारे के सारे क्या हैं? खुफिया विभाग हो जाते हैं, खुफिया वाहक हो जाते हैं, ठीक है, खुफिया सूचना वाहक हो जाते हैं या फिर मुगल काल के सूचना वाहक हो जाते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है, शिवाजी का जन्म किस वर्ष हुआ था? तो क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, इसका आंसर क्या होगा? शिवाजी का जो जन्म हुआ था, शिवाजी का जो जन्म हुआ था वो कब हुआ था? वो हुआ था 1627 में। राज्याभिषेक कब हुआ? 1676 में, छिहत्तर, छिहत्तर। पुरंदर की संधि कब हुई? 1676 में। मृत्यु हो गई 1680 में, ठीक है। सारी की सारी डेट आपको याद होनी चाहिए सीक्वेंस वाइज, ठीक है। तो बात करते हैं शिवाजी का जन्म किस वर्ष हुआ था, तो वह हुआ था 1627। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर का, ठीक है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर का। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, शिवाजी की मृत्यु कब हुई? शिवाजी की मृत्यु कब हुई? तो फिर रिपीट करते हैं, शिवाजी का जो जन्म हुआ था वो हुआ था 1627 में। इनका जो राज्याभिषेक हुआ वो हुआ 1676 में। पुरंदर की संधि हुई 1676 में, मृत्यु हो गई 1680 में। तो यहां दे रखा है मृत्यु कब हुई थी, पहला दे रखा है 1678 में, सोलह सौ उनासी में, 1670 में, 1680 में। तो इसका जो राइट आंसर होगा 1680 में। राइट आंसर ऑप्शन नंबर घ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना दे रखा है कि शिवाजी ने अफजल खां का वध कब किया था? शिवाजी ने अफजल खां का वध कब किया था? तो इसका राइट आंसर आपको बताना है क्या हो जाएगा अभी, है ना। इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, फटाफट कमेंट करके आपको बताना है। शिवाजी ने अफजल खां का, किसका? अफजल खां का, ठीक है, वध कब किया था, यह आपसे पूछ रखा है। शिवाजी कहां का? एक बीजापुर का सुल्तान हुआ करता था। कहां का? बीजापुर का। बीजापुर का सुल्तान हुआ करता था। कौन? बीजापुर का सुल्तान हुआ करता था, जिसका नाम अपना हो जाता है वह था आदिल शाह। कौन था? आदिल शाह। बीजापुर का एक सुल्तान हुआ करता था जिसका नाम था आदिल शाह, ठीक है, जिसका नाम क्या हो जाता है? आदिल शाह हो जाता है। आदिल शाह ने अपने नेतृत्व में बीजापुर के सुल्तान आदिल शाह ने अपने नेतृत्व में किसको भेजा था? अफजल खां के लिए भेजा था। कहां पर? अफजल खां के लिए भेजा था। किसको मारने के लिए? मारने को भेजा था शिवाजी के लिए, मारने के लिए। मगर शिवाजी ने अफजल खां का ही क्या कर दिया? वध कर दिया। अफजल खां क्या कर दिया भाई? मार दिया था। अब क्वेश्चन दे रखा है कब मारा था, ये आपको डेट बतानी है। तो पहला दे रखा है सोलह सौ अट्ठावन में, सोलह सौ उनसठ में, सोलह सौ साठ में, सोलह सौ इकसठ में। राइट आंसर अपना क्या हो जाए? शिवाजी ने अफजल खां का वध कब किया था? भाई कमेंट करके फटाफट बताना है, इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या रहने वाला है। हाँ ठीक है, राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है बताइएगा। शिवाजी ने क्वेश्चन इस प्रकार से बन सकता है कि अफजल खां को किसने भेजा था? अफजल खां को किसने भेजा था शिवाजी को मारने के लिए? तो बीजापुर के सुल्तान आदिल शाह ने। किसको? बीजापुर के सुल्तान आदिल शाह ने। इस प्रकार से भी क्वेश्चन बन सकता है। तो बात करते हैं, पहला दे रखा था सोलह सौ अट्ठावन, दूसरा दे रखा है सोलह सौ उनसठ में। तो बात करते हैं शिवाजी ने अफजल खां का वध किया था, तो वह किया था सोलह सौ उनसठ में। कब किया था भाई? सोलह सौ उनसठ में किया था। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर खा। क्वेश्चन बन सकता है अफजल खां को किसने भेजा? तो आदिल शाह ने भेजा था। तो कहां का सुल्तान था? बीजापुर का सुल्तान हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु कौन थे? तो यहां दे रखा है शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु कौन थे, ठीक है। तो पहला दे रखा है गुरु सामर्थदास जी थे, या फिर गुरु हरिराम, या दे रखा है गुरु हरिदास, गुरु रामदास। राइट आंसर अपना क्या होगा? शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु कौन थे? तो वह हो जाते हैं कौन? Guru Ramdas. Right answer option number घा हो जाएगा। यही क्वेश्चन बार बार रिपीट होंगे आपके एग्जाम में, दो से तीन क्वेश्चन यहां से देखने को मिलने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है शिवाजी की, शिवाजी की जावली पर विजय कब हुई थी? शिवाजी की जावली पर विजय कब हुई थी यह आपको बताना है। पहला दे रखा है सोलह सौ पचपन, सोलह सौ छप्पन, सोलह सौ सत्तावन, सोलह सौ अट्ठावन। राइट आंसर अपना क्या होगा? शिवाजी की जावली पर विजय कब हुई थी, है ना? शिवाजी की जावली पर विजय कब हुई थी ये आपको यहां पर बताना है। तो शिवाजी की जो जावली पर विजय हुई थी वो हुई थी सोलह सौ छप्पन में। कब हुई थी भाई? सोलह सौ छप्पन में हुई थी जावली पर विजय। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है शिवाजी का राज्यारोहण कब हुआ? शिवाजी का राज्यारोहण कब हुआ ये आपको बताना है। राज्यारोहण कब हुआ था, ठीक है। राज्यारोहण।
सच और सच, सच और सच, ठीक है, अच्छा सॉरी, सच और सच, ठीक है, ध्यान से देखना। शिवाजी का राज्यारोहण या फिर राज्याभिषेक, क्या राज्य अभिषेक, ध्यान रखना, राज्य अभिषेक, कभी कभी राज्यारोहण भी दे देगा, ठीक है। राज्याभिषेक कब हुआ था, तो यहाँ पर ये वाली सभी को लिखना है, इसमें छिहत्तर छिहत्तर लिख गया था, उसमें थोड़ी सी गलती हो गई, ठीक है। तो बात करते हैं शिवाजी का जो राज्याभिषेक हुआ था वो कब हुआ था। देखो बात करते हैं जन्म जो हुआ था वो तो हुआ था 1627 में, ठीक है। राज्याभिषेक जो हुआ था वो हुआ था 1674 में, 1674 में हुआ था, ठीक है। 1674 में क्या हो गया, राज्याभिषेक हो गया। और पुरंदर की संधि हुई थी दो वर्ष के बाद, मतलब 1676 में। भाई तो कह रहा दोनों सेम हो रही थी, ठीक है, राज्याभिषेक भी हो रहा था और पुरंदर की संधि भी हो रही थी, कोई बात नहीं। चौहत्तर में क्या हुआ था, चौहत्तर में हुआ था राज्याभिषेक, दो वर्ष के बाद छिहत्तर में, छिहत्तर में क्या हो गई, पुरंदर की संधि, और मृत्यु हो गई 1680 में, ठीक है। तो इस प्रकार से ये वाला बिल्कुल राइट होगा, ये वाला याद करना, ठीक है। तो बात करते हैं शिवाजी का राज्यारोहण कब हुआ था, तो वह हुआ था पहला दे रखा है सोलह सौ चौसठ, सोलह चौहत्तर, सोलह सौ पचहत्तर, सोलह सौ छिहत्तर, सोलह सौ सतहत्तर। राइट आंसर अपना क्या होगा, शिवाजी का राज्यारोहण कब हुआ था, तो यह हुआ था 1674 में। राज्याभिषेक 1674 में होगा, दो वर्ष के बाद क्या होगी, पुरंदर की संधि होगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यूनिट नंबर हमारी स्टार्ट होगी। अब यूनिट नंबर जो रहने वाली है, यूनिट नंबर सेवन जो होगी हमारी स्टार्ट रहने वाली है। तो बात करते हैं आत्मादु एतमादुद्दौला का मकबरा किसने बनवाया, एतमादुद्दौला का मकबरा किसने बनवाया, जहांगीर ने, अकबर ने, शाहजहां ने, औरंगजेब ने। राइट आंसर अपना क्या होगा, एतमादुद्दौला का मकबरा किसने बनवाया, राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है। एतमादुद्दौला का जो मकबरा बनवाया था वो बनवाया था किसने, जहांगीर ने। किसने बनवाया था भाई, जहांगीर ने बनवाया था। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर का। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है दीने पन्ना किसने बनवाया। जो दीने पन्ना था वह किसने बनवाया था आपको बताना है। पहला दे रखा है बाबर ने, हुमायूं ने, या दे रखा है अपना शाहजहां ने, या जहांगीर ने। दीने पन्ना किसने बनवाया था, राइट आंसर अपना क्या होगा। तो आपको पता है कॉपी या फिर किताब का क्या होता है, पन्ना होता है ना। कॉपी या फिर किताब का क्या होता है, पन्ना होता है। और कॉपी किताबें कौन ज्यादा पढ़ता था, वो पढ़ता था हुमायूं। और इसी प्रकार से क्या हुई थी, इसकी पुस्तकालय में क्या हो गई थी, दिल्ली के पुस्तकालय में इसकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। तो ट्रिक बन जाएगा, दीन पन, दीन पन्ना किसने बनवाया था, तो ये बनवाया था हुमायूं ने। किसने बनवाया था भाई, हुमायूं ने बनवाया था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा खा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दे रखा है वो दे रखा है ताजमहल किसने बनवाया, ताजमहल किसने बनवाया, बाबर ने, अकबर ने, औरंगजेब ने, शाहजहां ने।
ये तो सभी को पता है, ताजमहल किसने बनवाया था? शाहजहां ने बनवाया था, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर घ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, पंचमहल किसने बनवाया था? जो पंचमहल था वह किसने बनवाया था? पहला दे रखा है अकबर ने, शाहजहां ने, हुमायूं ने, जहांगीर ने। पंचमहल किसने बनवाया था? पंचमहल किसने बनवाया था? जो पंचमहल था वो बनवाया था अकबर ने। किसने बनवाया था भाई? अकबर ने बनवाया था। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर का। ये तो इजी है सारे के सारे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है कि आगरा का लाल किला किसने बनवाया था? जो आगरा का लाल किला है वह किसने बनवाया था आपको बताना है। हुमायूं ने, अकबर ने, जहांगीर ने, शाहजहां ने। आगरा का लाल किला है और एक है दिल्ली का लाल किला। कहां का? दिल्ली का लाल किला। दोनों में कंफ्यूज बहुत होते हैं, ठीक है। दिल्ली का लाल किला आपसे पूछ रखा है कि आगरा का लाल किला किसने बनवाया, और यह भी कमेंट में बताना है दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया, ठीक है। दोनों में कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। तो बात करते हैं जो आगरा का लाल किला था वो बनवाया था अकबर ने। किसने? अकबर ने बनवाया था आगरा का लाल किला। यहां पर क्या हो चुके हैं, एक दूसरे दो जा चुके हैं, ठीक है। जो आगरा का लाल किला हो जाता है वो बनवाया था अकबर ने। अगर क्वेश्चन पूछ ले कि दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया, तो ये बनवाया था शाहजहां ने। किसने? शाहजहां ने, ठीक है। तो दिल्ली का लाल किला हो जाता है वो तो बनवाया था शाहजहां ने। अगर आगरा का लाल किला पूछ ले तो किसने बनवाया था? ये बनाया था अकबर ने। किसने? अकबर ने। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यूनिट नंबर एट यहां से हमारी क्या होती है भाई, स्टार्ट होने वाली है ना। यूनिट नंबर एट, और ये हमारी क्या रहने वाली है, लास्ट यूनिट रहने वाली है ना, लास्ट यूनिट रहने वाली है। तो बात करते हैं सूफी मत के संस्थापक थे। जो सूफी मत के संस्थापक कौन थे ये आपको बताना है। मोहम्मद साहब या फिर मोइनुद्दीन चिश्ती या हुसैन बिन मंसूर या अपना हो जाता है निजामुद्दीन औलिया। राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? सूफी मत के संस्थापक थे। सूफी मत के संस्थापक कौन थे वह आपको बताना है। सू से सूफी और सू आपको देखना है यहां पर, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा हुसैन बिन मंसूर। कौन? Husain bin Mansur. Right answer option number गा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। क्वेश्चन दे रखा है कि सूफी संत विश्वास करते थे, किस पर विश्वास करते थे आपको बताना है। एक ईश्वर में, अवतारों में, तंत्र मंत्र में, या फिर बहु, अ, बहुदेव बाद में। राइट आंसर अपना क्या होगा? सूफी संत विश्वास करते थे किस पर?
इसका तो राइट आंसर वो रहने वाला है, वो हो जाएगा एक ईश्वर पर। किस पर? एक ईश्वर पर विश्वास करते थे। राइट आंसर जो रहने वाला है ऑप्शन नंबर हो जाएगा अपना का। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सूफी मत किस धर्म से संबंधित हैं? सूफी जो हैं वो किस धर्म से संबंधित है आपको बताना है। ईसाई धर्म से, सिख धर्म से, बौद्ध धर्म से, या फिर हो जाता है इस्लाम धर्म से। राइट आंसर अपना क्या होगा? सूफी मत किस धर्म से संबंधित है? राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है वो बताना है। सूफी मत जो हैं वो हो जाते हैं इस्लाम धर्म से। किससे? इस्लाम धर्म से हो जाते हैं। राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर अपना हो जाएगा घ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाता है, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखना है, कबीर दास किस मार्ग के संत थे? कबीर दास जो थे वो किस मार्ग के संत हो जाते हैं आपको बताना है। सगुण भक्ति धारा, या फिर अपना हो जाता है निर्गुण भक्ति धारा, या प्रेम मार्गी, या फिर ज्ञान मार्गी। राइट आंसर अपना क्या होगा? कबीर दास किस मार्ग के संत थे? जो कबीर दास हो जाते हैं वह हो जाते हैं निर्गुण भक्ति धारा के। किसके? निर्गुण भक्ति धारा के कवि हो जाते हैं। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर का। इनकी भाषा क्या हो जाती है? इनकी भाषा हो जाती है सधुक्कड़ी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है निजामुद्दीन औलिया का संबंध था। निजामुद्दीन औलिया का संबंध किससे था आपको बताना है। पहला दे रखा है चिश्तिया से, या फिर नक्शबंदिया से, या फिर कादरिया से, या फिर हो जाता है शौहर वारदी, सोहरवर्दिया से। ठीक है, राइट आंसर अपना क्या होगा? निजामुद्दीन औलिया का संबंध था। निजामुद्दीन औलिया का जो संबंध हो जाता है वो हो जाता है चिश्तिया से। किससे? चिश्तिया से। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहां पर जो हमारी यूनिट होती है, जो हमारी यूनिट होती है यूनिट फोर से लेकर यूनिट सॉरी UNIT 5 से लेकर UNIT 5 से लेकर कौन सी हो जाती है UNIT 8 तक हमने क्या कर लिया भाई, कवर कर लिया। दो पार्टों में आपको डिवाइड किया गया है। कितने? दो पार्टों में आपको यहां पर मिल जाएगी पार्ट वन और कौन सा हो जाएगा पार्ट टू। दो पार्टों में आपको सारे के सारे history के MCQ क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करा रखे हैं। अगर जिस किसी को पीडीएफ डाउनलोड करना है, जिस किसी को करना है भाई क्या पीडीएफ नोट्स डाउनलोड करना है, पीडीएफ नोट्स डाउनलोड करना है तो कहां से करेंगे? हमारी साइट दे रखी है W W W paper hacker dot in, तो वहां जाके आप नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना। तो फ्रेंड जय हिंद, जय भारत।